आज हम exercise 6.2 NCRT maths class 9 करेंगे In figure, find the value of x and y and then showed at a, b is parallel to c, d तो यहाँ पर दो लाइने दी हुई हैं हमें a, b और c, d एक बीच में जो है वो लाइन इनको cut कर रही है और यहाँ पर x और y point दिया हुआ है, एक angle यहाँ 50 दिया हुआ, एक 130 दिया हुआ है हमें x और y की value find out करनी है, और फिर बात में हमें a, b को c, d के parallel भी show करना है, prove करना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, आप यह देखें कि x प्लस 50 जो है, वो 180 के equal होगा क्योंकि यह line के a की तरफ दोना angle बन रहा है, linear pair के हिसाब से तो हम यहाँ पर लिख सकते है एक्स प्लस 50 इक्वल टू 180 डिग्री, x इक्वल टू 180 माइनस, यह transpose होके इतर चला जाएगा, x इक्वल टू 130 डिग्री, तो x की value 130 आ गई है ठीक है, यह x की value 130 linear pair से आ गई, उसके बाद y इक्वल टू 130, y इक्वल टू 130, because of vertically opposite angle, ठीक है, दो लाइने intersect करती हैं तो vertically opposite angle बनते हैं, तो यह हो जाएगा vertically opposite angle, y इक्वल टू, ठीक है, अब यहाँ पर आप यह देखें कि यह दो लाइने, एक a b और एक c d, और यह एक बीच में transversal line नजर आ रही है, जो इन्हें काट रही है, अब यह जो angle x है, वो angle y के equal है, angle x equal to angle y, क्यों है, क्योंकि यह alternate interior angle है, alternate interior angle, ठीक है, क्यों, क्योंकि यह line के इस तरफ बन रहा है, यह line के उस तरफ दूसरी तरफ बन रहा है, तो यह alternate interior angle हो गए, और alternate interior angle equal होते हैं, इसलिए ये भी 130 है और ये भी 130 निकल कर आया जब alternate interior angle equal होते हैं तो इसका मतलब alternate interior angle तब ही बनते हैं जब दो parallel line होती है और बीच में एक transversal line होती है तो therefore we can say that a b is parallel to c d hence prove ये question हमारा यहाँ पर इस तरीके से prove हो जाता है in figure if a b is parallel to c d and c d is parallel to e f and y is to z is equal to 3 is to 7 find x तीन लाइने भी हुई है और बताया गया है कि a b parallel है c d के c d parallel है e f के एक transversal line है y और z यहाँ पर angle है यह y और z इनका जो ratio दिया हुआ वो 3 is to 7 का दिया हुआ है एक angle यहाँ पर x भी दिया हुआ है जिसको हमने find out करना है तो सबसे पहली बात तो यह है कि अगर a b c d के parallel है और c d e f के parallel है तो a b b e f के parallel होगी तो हम यह लिख सकते हैं कि a b parallel to c d parallel to e f ठीक है यह हमारा एक theorem है theorem 6.6 कि अगर कोई भी जो है वो common line होती है और एक line के parallel दूसरी line होती है तो वो तीसरी line के भी parallel मागी जाती है ठीक है ना तो a b parallel to c d parallel to e f जब यह तीनों parallel होगा है यह transversal line होगा है तो हम यह कह सकते हैं कि angle x equal to angle z angle x जो होगा angle z के equal होगा क्योंकि यह transversal line है यह parallel line है यह alternate interior angle होगा है तो हम लिख सकते हैं alternate interior और यहां पर angle ठीक है angle x equal to angle z और angle x और y यह co interior angle हो जाएंगे दो parallel side के जो एक तरफ के angle होते हैं अंदर के वो co interior angle कहलाते हैं तो angle x plus angle y equal to 180 degree क्योंकि co interior angle का sum जो हो 180 होता है यहां लिख देंगे co interior angle ठीक है अब यहां पर जो है वो सबसे पहली बात यह है कि हमें y is to z का ratio 3 is to 7 दिया हुआ है इसका common ratio जो हो हम a ले लेंगे तो हम y को जो हो 3 a लिख सकते हैं और हम z को जो हो 7 a लिख सकते हैं common ratio a लेने के बात ठीक है यह fix value नहीं है यह खाली ratio दिये हुआ है अब यहां पर आप यह देखें कि x plus y equal to 180 है क्योंकि यह co interior angle है ठीक है और x जो है वो z के equal है अब अगर x z के equal है तो मैं x की जवा पर z लिख सकता हूँ अगर लिख सकता हूँ तो कैसे लिखेंगे angle z plus angle y equal to 180 degree अब यहां पर z की value क्या है 7 a y को कैसे लिख सकते है 3 a equal to 180 degree 7 plus 3 10 a equal to 180 degree और a equal to 180 upon 10 का मतलब 0 से 0 cancel तो a की value निकल कर आ गई 18 degree जब a की value 18 degree निकल कर आ गई तो angle y equal to 3 multiplied by 18 और angle z equal to 3 multiplied by oh sorry 3 नि 7 7 multiplied by 18 18 3 जा 54 और 18 7 जा 126 तो यह degree निकल कर आ गई हमारी दोनों angle की angle y निकल कर आ गया 54 degree 54 और यह निकल कर आ गया 126 अब अगर angle x angle z के equal हम पहले ही देख चुके हैं यहां पर क्यों क्योंके जो है वह यह alternate interior angle हैं क्योंके parallel lines हैं तो हम यह कह सकते हैं कि जो 126 इसका निकल कर आया वही 126 इसका होगा ठीक है ना तो यहां लिख सकते हैं मैं हम कि if angle x equal to angle z तो हम कह सकते हैं कि 126 degree equal to 126 degree और यही हमारा answer है कि x की value 126 degree निकल कर आ गया in figure if a b is parallel to c d a b जो है वो c d के parallel है e f e f जो है वो perpendicular है c d के ऊपर and angle g e d angle g e or d यह पूरा वाला angle यह बड़ा वाला 126 दिया हुआ है then fine angle a g e g e f and f g e तो यहां पर दो लाइने parallel हमें दी हुई है एक perpendicular है और एक यह g e d का angle हमें 126 का दिया गया है ठीक है तो यह चीजे जो है वो हमें यहां पर given है perpendicular का मतलब यह है कि दोनों तरफ 90 degree का angle बनाता है तो angle f e d जो है वो 90 degree होगया तो हम यहां पर लिख देंगे angle f e d equal to 90 degree because of perpendicular f e d की value हमें 90 degree मिल गई आप सबसे पहले देखते हमें निकालना है a g e a g e a g e यानि कि यह वाला angle अब यह दोनों parallel lines है और यह transversal line है g e तो इसलिए angle a g e angle a g e equal to angle g e d equal to angle g e d alternate interior angle alternate interior angle से यह एक angle इस angle के equal हो जाएगा a g e g e d के अब g e d कितना दिया हुआ है 126 degree यह दिया हुआ हमें question में तो यह भी हो गया 126 degree तो पहला answer जो हो हमारा यह निकल कर आगया a g e equal to 126 degree यहां पर लिख रहता हूँ 126 ठीक है उसके बाद आते है g e f पे जी ए एफ निकालना है तो g e f अब g e d अगर आप देखें यह वाला g e e और d यह जो बड़ा वाला 126 का एंगल है यह किन दो एंगलों को मिला के बन रहा एंगल g e f plus angle f e d तो यहां पर हम लिख सकते हैं angle g e d equal to angle g e f plus angle f e और d ठीक है अब यहां पर g e d की value क्या है 126 और g e f हमें निकालना है तो g e f को g e f ही रहने देंगे plus f e d क्या है यहां पर perpendicular की वज़े से 90 degree अब angle g e f तो इदर ही रहेगा 90 इदर चला जाएगा तो 126 में से 90 माइनस कर देंगे तो 36 degree निकल कर आ जाएगा angle g e f तो यह आगया हमारा 30 degree है यहां 30 लिख देता हूं तो यह हमारा 30 degree आ गया हमारा second भी पूरा हो गया तीसरा angle हमें निकालना है यह g e f 36 degree निकल के आ गया हमारा यहां पर 126 में से माइनस करके 90 अब थर्ड angle जो हम निकालेंगे f g e f g और e अब यह वाला angle निकालना है यह वाला angle निकालना के लिए क्या है कि अगर a g e 126 है तो f g e linear pair में equal हो जाएंगे तो मैं यहां पर लिख देता हूं इस जबापर कर लेते हैं angle a g e plus angle f g e equal to 180 degree linear pair linear pair ठीक है यह linear pair हो भी अब a g e की value क्या है 126 plus angle f g e equal to 180 degree और angle f g e equal to 180 minus 126 तो angle f g e equal to यह हो जाएगा हमारा 54 degree ठीक है तो यह 54 निकल कर आ गया हमारा ठीक है तो हमारे तीनों angle निकल कर आ गया है a g e 126 g e f 36 और f g e 54 तो इस तरीके से हमारा यह question number 3 पूरा होता in figure if p q is parallel to st angle p q r equal to 110 and angle r st is equal to 130 find angle q rs हमें यहाँ पर दो लाइने दिए एक p q और एक st जो आपस में parallel है p q is parallel to st ठीक है और यहाँ पर जो हमें दो एंगल रहे हैं एंगल p q r और एंगल r st यह 110 है यह 130 है हमें find out करना है angle q rs यह वाला angle जो है हमें निकालना है ठीक है angle q rs तो इसमें क्या है सबसे पहले हमने यहाँ given में लिख लिए p q st के parallel है p q r 110 है और r st 130 है सबसे पहले यहाँ पर थोड़ा सा construction का part है construction में हम क्या करेंगे कि एक हमें जो है वो line parallel बनानी है p q के r point से तो वह हम बना देंगे इस तरीके से ठीक है और इसका नाम रख देंगे m और n ठीक है यह m n जो है वो parallel बना दी है p q के तो यहाँ पर आ जाएगा construction में draw a line parallel to p q ठीक है draw a line parallel to p q और m और n उनका नाम रख देंगे तो हम यह कह सकते हैं कि p q is parallel to m n ठीक है अब अगर यहाँ पर देखें तो यह हमें डिया हुआ पी q parallel to st यह वाली p q is st के parallel given है और p q ही जो हुआ हुआ हमने m n के parallel अभी करा है construction से ठीक है तो यहाँ पर हम क्या कर सकते है p q parallel to st यह डिया हुआ हुआ हमें ठीक है तो p q m n के parallel है और p q कोई st के parallel है तो इसका मतलब जो है वो m n st के parallel होगा m n parallel to st अब क्यों होगा क्यों कि यह हमारा theorem है वो theorem है 6.6 के अगर जो है वो किसी भी single line का के अगर कोई line parallel होती है तो वो दूसरे line के भी parallel होती है common line अगर कोई होती है तो यह बीच में जो है वो common line हो गई st के भी जो है वो यह parallel है और m n के भी यह parallel है तो यह दोनों भी आपस में parallel होंगी ठीक है यहां पर मैंने theorem का number लिख दिया है आपको पूरी जो है वो चोरम लिखनी है m n is equal m n parallel to st अब अगर p q जो है वो m n के parallel है by construction यहां पर लिख देंगे by construction ठीक है और यहां पर लिख देंगे given क्योंकि यह दीवी थी ठीक है तो आप यह देखें एंगल p q r एंगल p q r प्लस एंगल m r q यह वला एंगल plus एंगल m r q equal to 180 degree यह होते हैं co interior angle ठीक है यह co interior angle हो जाएंगे क्योंकि यह दो एक parallel sides है यह q r transversal है तो अंदर के दोनों angle का sum 180 होगा अब p q r हमें धिया हुआ 110 और angle m r q हमें निकालना है equal to 180 angle m r q equal to 180 transpose होके minus 110 होगा तो angle m r q equal to 70 degree निकल के आए जाएगा तो यह 70 degree निकल आया इसी तरीके से हम इस तरफ आ जाते हैं यहां पर कर लेंगे इसी तरीके से इस तरफ आ जाते हैं कि यह स्टी जो है वो parallel है m n के स्टी parallel है m n के तो angle t s r angle t s r plus angle n r s यह वाजा अंगल plus angle n r s equal to 180 degree यह भी यहां पर को interior angle हो जाएंगे यह दोनों parallel है और यह ट्रांसपोसल है ठीक है तो t s r दिया हुआ 130 degree plus angle n r s निकालना है equal to 180 है angle n r s equal to 180 transpose होके 130 इदर चला जाएगा angle n r s is equal to 50 degree निकल कर आ जाएगा तो यह हमारा 50 निकल कर आ गया 50 degree है ठीक है अब जब यह 70 हो गया angle mr q और n r s हो गया 50 निकालना है q r s तो यह तीनों मन रहें एक लाइन पर तो linear pair से यह निकल आएंगे तो इनको किस तरीके से निका लेंगे हम इनको ऐसे करेंगे के angle p q a sorry angle mr q angle mr q plus angle q r s plus angle q r s plus angle n r s plus angle n r s plus angle n r s is equal to 180 degree यहाँ पर लिख देंगे linear pair यह linear pair हो गई दो हमने निकाल ली है चीज़रा निकल आएगा mr q के value 70 है plus q r s निकालना है और किसकी value 50 है equal to 180 है 70 50 120 हो गया plus angle q r s हो गया equal to 180 और angle q r s equal to 180 और transpose हो गई यह उदर चला जाएगा तो 120 angle q r s is equal to 60 degree निकल कर आजाएगा और यह हमारा answer है हमें यही 60 degree वाला angle निकालना था angle q r s तो इस तरीके से जो हो हमारा यह motion number 4 पूर हो हमारा in figure if a b is parallel to c d a b is parallel to c d angle a p q angle a p q यह वाला angle जो है वो 50 degree है and angle p r d angle p r d equal to 127 degree है then find angle x and y और हमें x और y की value find out करनी है तो सबसे पहले हम क्या करेंगे यहां पर कि x देखते हैं तो यहां पर हमें ने हमें पता है कि a b is parallel to c d अगर a b c d के parallel given है और पी q जो है वो एक transversal line है तो इसका मतलब angle a p q और angle x यह आपस में alternate interior angle होगे तो मैं लिख सकता हूँ यहां पर angle x equal to angle a p q यहां पर लिख सकता हूँ alternate interior और angle ठीक है alternate interior angle लिख सकता हूँ अग a p q की value क्या given है हमें यहां पर a p q 50 degree तो यह 50 degree दी हुई है तो x की value भी 50 degree हो गई तो x आगया हमारा 50 यह 50 degree निकल कर आगया अब इसी तरीके से अगर a b parallel view है c d के तो p r जो है वो transversal line है तो therefore angle a p r angle a p r equal to angle p r d यह वाला पूरा angle यह वाला पूरा angle यह वाला पूरा angle इस वाले पूरे angle के equal बन रहा alternate interior angle तो यहां लिख रहेंगे angle p r d ठीक है अब angle p r d की value है 200 sorry 127 given है ठीक है और angle a p r अब angle a p r किन दो angle को मिला के बन रहा angle a p q यह वाला angle plus angle y ठीक है तो हम इसको a p r को लिख सकते है angle a p q plus angle y equal to 127 degree a p q q की value हमें 50 d भी थी plus angle y equal to 127 degree और angle y equal to 127 और 50 जाका transpose हो जाएगा ठीक है यह minus 50 हो जाएगा तो यह आजाएगा angle y equal to 77 degree और यह answer हो जाएगा तो angle y निकल कर आगया 77 और angle x निकल कर आगया 50 और इस तरीके से हमारा यह motion number 5 पूरा उटा है हमारा in figure p q and rs are two mirrors p q and rs दो mirror हैं placed parallel to each other यह दोनों parallel जो है वो एक दूसरे के place करे गए हैं यानि की रखे गए हैं तो p q is parallel to rs सबसे पहले तो इस बात से पता चलता है कि p q जो है वो rs के parallel है ठीक है and incident ray 1 incident ray a b strikes the mirror p q p q को strike करती है और b c के path पर चलके यहां rs को जो है वो c पे strike करती है और फिर जो है वो c d के path पर चल पड़ती है reflect होने के बाद तो proof करना है कि a b is parallel to c d यह दोनों हमने कर लिए तो सबसे पहले यहां पर given में तो हो गया p q p q parallel to rs इसके बाद थोड़ा सा construction करेंगे यहां पर हमें जो है वो यहां पर perpendicular बनाना है यहां पर perpendicular ठीक है draw perpendicular वी एंड c n अब कैसे बनाएंगे यह मैं आपको बना के देखा यह पर फिर पर्पेंटिकूलर बनेगा यहां से ऐसे यह परपेंटुलर बनेगा हैं यहां से अैसे, वह बनेगा से, इस पर भी चाहिए. तो हम इस angle को ले लेंगे angle 1, इस angle को ले लेंगे angle 2, इस angle को ले लेंगे angle 3 और इस angle को ले लेंगे angle 4 ठीक है? यहां पर चार angle बन रहे हैं, उनको हम नाम ले देंगे जिससे के थोड़ा सा solution में easy हो जाए अब by construction हम यह लिखेंगे के BM is parallel to CN BM parallel to CM, CN by construction, यह दोनों आपस में parallel है, BMB और CNB क्यों? by construction और दूसरी बात इसके अंदर यह है के perpendicular drawn on parallel lines perpendicular drawn on parallel lines are always equal, ठीक है? यह एक ठीक है? यह एक ठीक है, जिसमें यह कहा गया है के parallel lines पे जितने भी आप perpendicular गिरा होगे, वो आपस में parallel ही गिरेंगे और माने जाएंगे तो उसके विहाफ पर जो है, हम यह BM को CN के parallel प्रूफ कर देंगे और हमने कर दिया इसके बाद आप आप यह देखें के यहाँ पर angle बन रहा है M, B और C therefore, यहाँ से चुकू कर दूँगा, therefore, angle B, sorry, B नहीं है, angle M, B, C M, B, और C, equal to angle N, C, और B, N, C, और B, ठीक है यानि कि यह वाला angle 2 जो है, इस वाले angle 3 के equal हो जाए है angle 2, equal to angle 3, क्यों? क्योंके alternate interior angle alternate interior angle का मतलब BM और CN parallel है और यह BC जो है, वो transversal line है तो इसका मतलब angle 2, angle 3 के equal हो जाएगा alternate interior angle की criteria से, इसकी वज़ा से, ठीक है तो हमें क्या करना है, यहाँ पर कि अगर angle 2 जो है, वो angle 3 के equal है है ना, तो यहाँ पर angle 1 जो है, वो angle 2 के equal होगा और angle 3, angle 4 के equal होगा, अब वो कैसे होगा? पहले मैं यहाँ लिख ज़ता हूँ आपके लिए कि angle 1 equal to angle 2 कैसे होगा? law of reflection आपने previous classes में पढ़ा होगा, physics में law of reflection उसके अंदर क्या होता है कि angle of incidence, यहाँ पर होता है angle of incidence is equal to angle of reflection यानि की incidence का angle, अब यहाँ पर angle of incidence का मतलब A, B, M, यह जो angle 1 है, यह angle of incidence है, reflection के बाद angle 2, angle of reflection है, so therefore angle 1 equal to angle 2 law of reflection के तरीके है इसी तरीके से angle 3 equal to angle 4 तो कि angle 3 यहाँ पर जो है, वो incidence का angle है और reflect होके यह 4 बन रहा है तो angle 3 equal to angle 4, same law of reflection, angle of incidence is equal to angle of reflection अब आप यह देखें कि जब 2 मैंने 3 के equal कर दिया, alternate interior angle और 1 जो है, वो 2 के equal है, तो अगर 2, अगर 2, angle 2, 3 के equal है और angle 1, 2 के equal है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि angle 1 equal to angle 3 अगर angle 1, 2 के equal है और 2, 3 के equal है, तो angle 1, 3 के equal हो गया और अगर angle 3 के equal 1 हो गया, तो angle 3, 4 के equal है तो इस तरीके से हम यहाँ पर यह कह सकते हैं, अगर हम सीधा-सीधा लिख दें कि angle 1 equal to angle 2 equal to angle 3 equal to angle 4 यह चारो angle जो है, वो इस तरीके से equal हो गया, 1, 2 के equal है, 2, 3 के equal है और 3, 4 के equal है, तो therefore we can say that angle 1 equal to angle 2 equal to angle 3 equal to angle 4 अब यह चारो हमने कर दी है, एक डूसरे के equal, तीक है, अब यहाँ पर क्या था कि angle 2 था, angle 3 के equal, यह चारो के चारो equal हमने प्रूफ कर दी है अब आप यह बताएं कि angle 1 और 2 मिला के कौन सा angle बन रहा है, angle A, B, C इसकी जगा पर लिख देंगे angle A, B, C इन दो को हम देखें, तो angle A, B, C बन ले आए, यह पूरा है और यह क्या बन रहा है, 3 और 4 मिला के angle B, C, D इसकी जगा पर हम लिखने है, angle B, C, D 3 और 4 की जगा पर, तो angle A, B, C और angle B, C, D प्रूफ हो गया यह कौन से angle हो गाए, यह हो गाए, alternate अगर यह अल्टरनेट इंटिरियर आंगल होगा है और दोनों इक्वल होगा है तो अल्टरनेट इंटिरियर आंगल तभी बनते हैं यह समझे है जब कोई लाइन साइट्स परलल होगा है यानि कि अगर AB जो है वो CD के पैरलल है और ये ट्रांसफरसल लाइन है ने समझा आप तो ये जो एंगिल बन रहा है पूरा एंगिल B और एंगिल C वो और अल्टरनेट इंटिरियर एंगिल होगा तो अगर ये अल्टरनेट इंटिरियर एंगिल है ये इस तरीके से जो है वो हमारा कोशन प्रूव हो जाता है फिर से बता देता हूँ आपको एक बार दो मिरत थे अंगिल ओफ इंसिडेंस वन बन रहा है अंगिल ओफ रिफलेक्शन टू बन रहा है ये लाओ उफ रिफलेक्शन के हिसाब से दोनों इक्वल होते हैं इसी तरीके से ये इंसिडेंस है ये रिफलेक्शन है ये दोनों इक्वल हैं यानि की ये चारो एंगिल हमने इक्वल प्रूफ कर दिये चारो एंगल प्रूफ कर दिये तो दो एंगल बना रहे हैं एंगल B यानि की A, B, C एक एंगल बना रहा है ये B, C, D ये वाला दो मिलके और दो ये मिलके बना रहे हैं जब ये पूरा B और ये पूरा C आपस में इक्वल प्रूफ हो गए और ये एक ट्रांसवरसल लाइन हो गई तो A, B टेरलल हो गई C, D के और ये ही हमने पूरूफ करना था तो इस तरीके से हमारा ये गोशन 6 पूरा होता है आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें ठैंक यू